जिला मध्यवर्ती सहकारी बैंक के अध्यक्ष संतोष सिंह को गुरुवार की रात करीब पौने नौ बजे एक कार में सवार नकाबपोश अज्ञात हमलावरों ने गोली मारी। गनीमत रही कि गोली उनके हाथों को छू कर गई, जिससे रावत बाल बाल बचे और ये घटना सीसीटीवी कैमरे में भी कैद हुई है। इस घटना से मूल शहर में सनसनी फैल गई है।
घटना के बाद संतोष सिंह रावत सीधे मूल थाने पहुँचे और शिकायत दर्ज कराई। इसके बाद मूल पुलिस ने मूल शहर में जगह जगह घेराबंदी कर आरोपियों की तलाश शुरू कर दी। पुलिस ने जब जिला मध्यवर्ती बैंक की मुख्य शाखा के सीसीटीवी कैमरे की जांच की तो पता चला कि हमलावर एम एच थर्टी फोर छः एक पाँच दो मारुति स्विफ्ट डिजायर कार से मौके पर आए थे। मिली जानकारी के अनुसार संतोष सिंह रावत मूल स्थित जिला मध्यवर्ती बैंक शाखा में बैठे थे। उनके वहाँ से निकलते ही हमलावर चार पहिया वाहन से वहाँ पहुँच गए। एक नकाबपोश हमलावर बाहर आया और एक नकाबपोश हमलावर पिछले दरवाजे से कार से निकला और इससे पहले कि वह कुछ समझ पाता, रावत पर ताबड़तोड़ फायरिंग कर दी गई, लेकिन निशाना चूकते ही गोली रावत के हाथ में लग गई। इससे रावत बाल बाल बच गए। मूल नगर में अचानक हुई इस घटना से सनसनी मच गई। तेरह मई को बाजार समिति के सभापति पद के लिए चुनाव होना है। इस घटना को इसी पृष्ठभूमि में देखा जा रहा है। रावत पर गोली चलाने वाला उनका विरोधी कौन है? पुलिस इस दिशा में जांच कर रही है। रावत की शिकायत पर मूल पुलिस ने पूरे शहर में नाकेबंदी कर दी है, लेकिन अभी भी हमलावरों का पता नहीं चल पाया है। हमलावरों की तलाश के लिए पुलिस मुस्तैद है। विधायक किशोर जोरगेवार ने संतोष रावत से मुलाकात कर हमले की निंदा की और हमलावरों को तुरंत गिरफ्तार करने की मांग की। ब्रह्मपुरी के विधायक विजय वडेट्टीवार ने 24 घंटे के भीतर इस खूनी साजिश का पर्दाफाश कर हमलावरों को गिरफ्तार नहीं किया गया तो पूरे जिले में आंदोलन किए जाने की चेतावनी दी। INBCN news के लिए चंद्रपुर से सुनील ताड़े की एक्सक्लूसिव रिपोर्ट।